स्वागत है दोस्तों आपका Confusion 9.2.11 में। दोस्तों यहाँ फिर से बिहार से एक न्यूज़ आ रही है और ये न्यूज़ आई है central selection board of constable की तरफ से। और यहाँ पे एक बार फिर एक और एग्ज़ाम कैंसिल कर दिया गया है। और यहाँ पे हम देख सकते हैं ये डेट है तीस नौ दो हज़ार बीस और यहाँ पे इसका ऑफिशियल वेबसाइट आप देख सकते हैं C S B C dot B I H dot N I C dot in. और यहाँ पे आज जो नोटिस निकाला गया है तीस नौ दो हज़ार बीस को लिखा गया important notice regarding postponement of written exam scheduled on चौदह दस दो हज़ार बीस एंड अट्ठारह दस दो हज़ार बीस respectively under advertisement number zero five oblique दो हज़ार उन्नीस एंड एडवर्टाइजमेंट नंबर जीरो दो ऑब्लिक दो हज़ार बीस। ये दो एडवर्टाइजमेंट का है, इसका जो एग्ज़ाम होने वाला था चौदह दस दो हज़ार बीस को, अट्ठारह दस दो हज़ार बीस को, ये रद्द कर दिया गया है। और हम ये डेट देख लेते हैं कि कौन सा फिर अगला डेट दिया गया है। पूरा नोटिस हम आपको डाउनलोड करके लाइव आपको इसमें दिखा देते हैं, तो आप हमारे चैनल पे बने रहें। चलिए सबसे पहले हम इस नोटिस को ओपन कर लेते हैं। हमारा नोटिस ओपन हो चुका है और यहाँ पे देख सकते हैं केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पे लिखा गया है W W W dot C S B C dot B I H dot N I C dot in. यहाँ पे लिखा गया है विषय लिखित परीक्षा स्थगन के संबंध में। तो यहाँ पे देख लीजिए क्या लिखा गया है, केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती द्वारा पहला विज्ञापन संख्या जीरो पाँच ऑब्लिक दो हज़ार उन्नीस के अंतर्गत Bihar police संगठन में चालक सिपाही के सत्रह सौ बाईस पद एवं दूसरा विज्ञापन संख्या जीरो दो ऑब्लिक दो हज़ार बीस के अंतर्गत बिहार गृह रक्षा वाहिनी सेवा संवर्ग में सिपाही के पाँच सौ इक्यावन पदों पर नियुक्ति से संबंधित लिखित परीक्षा क्रमशः दिनांक चौदह दस दो हज़ार बीस बुधवार एवं अठारह दस दो हज़ार बीस रविवार को निर्धारित थी। बिहार विधानसभा आम निर्वाचन के मद्देनजर परीक्षा केंद्र उपलब्ध न हो पाने के कारण उपरोक्त दोनों परीक्षाएं स्थगित की जाती हैं। दोस्तों इससे पहले मैंने एक जो वीडियो बनाया था उसमें मैंने साफ कह दिया था कि जो बिहार विधानसभा का जो निर्वाचन हो रहा है उसमें बहुत सारे सरकारी स्कूलों का यूज किया जा रहा है, विभिन्न स्कूल और कॉलेजों का। इस वजह से बहुत सारे जो एग्ज़ाम अक्टूबर में होने वाले थे एक एक करके नोटिफिकेशन उसका निकाल करके उसे रद्द कर दिया जा रहा है और आगे का डेट दिया जा रहा है। और भी बहुत सारे कारण हैं इसके रद्द करने के, लेकिन यहाँ पे जो कारण बताया गया है कि परीक्षा केंद्र उपलब्ध नहीं हो पाने के कारण। तीसरा में बताया गया है इन परीक्षाओं की नई तिथि अलग से निर्धारित की जाएगी और उसकी सूचना परिषद की वेबसाइट तथा बिहार के मुख्य समाचार पत्रों के माध्यम से प्रकाशित की जाएगी। चौथा में बोला गया है विज्ञापन संख्या जीरो पाँच ऑब्लिक दो हज़ार उन्नीस के अंतर्गत दिनांक चौदह दस दो हज़ार बीस बुधवार की लिखित परीक्षा से संबंधित अभ्यर्थी अपने प्रवेश पत्र सुरक्षित रखेंगे।
तो यहाँ पे देख लीजिए, इसका प्रवेश पत्र इस नोटिफिकेशन के लिए एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया था, लेकिन अब जो स्थगित कर दिया गया है, तो लेकिन जो पहले का जो प्रवेश पत्र है उसी के आधार पर ज़्यादा संभावना है कि उसी के आधार पर उनका एडमिट कार्ड पे आ, लिया जाएगा नोटिस, और या फिर एक अलग एडमिट कार्ड जारी कर दिया जाएगा। लेकिन बहुत सारे मुझे क्वेश्चन कर रहे थे कि क्या सर एडमिट कार्ड आने के बाद क्या एग्ज़ाम रद्द किया जा सकता है, तो मैंने कहा था कि हाँ, ये ऑफकोर्स हो रहा है और होते रहता भी है और आगे भी होगा। और यहाँ पे फिर आगे बोला, नई तिथि निर्धारित किए जाने पर अभ्यर्थियों को इन्हीं प्रवेश पत्रों के आधार पर परीक्षा में सम्मिलित होने की अनुमति प्रदान की जाएगी। यानी कि इसमें साफ कह दिया गया है, पहले जो इनका एडमिट कार्ड था उसमें जो सेंटर दे दिया गया है, लेकिन निर्वाचन आयोग के द्वारा वो सेंटर यूज़ करने के कारण वो फिर अब उस डेट को खाली नहीं रह पाएगा। इस वजह से अब वो एग्ज़ाम सेंटर नहीं मिल पा रहा है आयोग को। यही वजह है कि एग्ज़ाम अब रद्द कर दिया जाएगा, क्योंकि पहली प्राथमिकता चुनाव को ही दिया जाएगा। तो लेकिन जो प्रवेश पत्र जो डाउनलोड कर लिए हैं, अब जो नया तिथि आएगा उसी प्रवेश पत्र से उन्हें प्रवेश मिलेगा, एग्ज़ाम देने के लिए दिया जाएगा। तो ये था कुछ न्यूज़, और ये जैसा कि मैंने कहा है कि कुछ और न्यूज़ आ सकते हैं, कुछ और एग्ज़ाम जो होने वाले हैं वो रद्द हो सकते हैं, उसका डेट बाद में आएगा। अभी फ़िलहाल ये एक न्यूज़ देना था, फिर उसके बाद डीएलएड का एग्ज़ाम कैंसिल कर दिया गया, फिर सिक्सटी फिफ्थ बीपीएससी का एग्ज़ाम रद्द कर दिया गया, उसके बाद फिर थर्टी फर्स्ट जुडिशियल सर्विस का एग्ज़ाम फिर रद्द कर दिया गया। तो धीरे धीरे करके बहुत सारे एग्ज़ाम जो है वो अक्टूबर में होने वाले थे, जिन्हें रद्द कर दिया गया है और उसका डेट आगे दिया जाएगा और दिया गया है। इसी तरह का अगर कोई भी नया अपडेट आता है बिहार से संबंधित, विभिन्न सरकारी एग्ज़ामों से संबंधित इंपॉर्टेंट जो न्यूज़ आता है उसका अगर मैं आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि जैसे ही कोई नया अपडेट आता है अगर उसका वीडियो मैं अपने चैनल पे अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले आपके मोबाइल तक पहुंच सके। इसके लिए ज़रूरी है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रख लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। इस वीडियो को देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया। आपका दिन मंगलमय हो। धन्यवाद।